इतना काम हुआ और सब कुछ आपने सही किया, वोट पड़े नहीं, तो इसकी एक ही वजह हो सकती है कि साइकिल के कैरियर पे आपने किसी और को बिठा लिया था, सीटें आपकी कम हो गई, ज़्यादा सीटें देनी पड़ी और कैरियर से जो लोग बैठे हुए थे वो आपको जिता नहीं पाए। सत्रह में यूपी के लड़के थे और 2019 में आपका महागठबंधन था, तो गलती थी दोनों बार।
मुझे अनुभव मिला है कि बड़े दलों से गठबंधन नहीं करना है,
छोटे दलों से ही होगा इस बार।
छोटे दलों को साथ लाने की कोशिश होगी।
तो इससे मैं आपसे अब सियासी तौर पे ये पूछूँगी कि अरिथमेटिक क्या है उत्तर प्रदेश की। बड़े दलों के साथ आप जाएँगे नहीं, ओवैसी जी आपका एम वाई, एम में ओवैसी जी ले जाएँगे, वाई का कुछ हिस्सा बीजेपी ले जाएगी, तो एम वाई में से बचेगा क्या?
आप उस चश्मे से क्यों देखते हैं?
नहीं, मेरे पास चश्मा नहीं।
एम एम का मतलब महिला, वाई मतलब यूथ, महिलाएँ और यूथ समाजवादी सरकार बनवाएँगी।
अच्छा, तो आपने अपने पिताजी का फॉर्मूला चेंज कर दिया है और अब ये नई पीढ़ी की Samajwadi Party का फॉर्मूला है, महिला और यूथ का फॉर्मूला।
समाजवादी सरकार जब नेताजी थे, जिन्होंने आशीर्वाद दिया, जिसकी वजह से मैं मुख्यमंत्री बना, उस समय भी लैपटॉप बट रहा था। तो ये मत कहिए कि नई पार्टी है। हाँ, नया रास्ता जरूर अपना रही है, लेकिन उनके अनुभव के साथ हम चलो चल रहे हैं।
बीजेपी के लोग कहते हैं कि आपको पिछले एक महीने में योगी जी ने तीन बार ये शब्द कहा है और इससे आपको तकलीफ है, अब्बा जान। क्यों तकलीफ है?
वो योगी जी के संस्कार हैं, वो योगी जी के संस्कार मिले हैं। हम तो हम तो और भी कुछ कह सकते हैं, लेकिन नेताजी ने हम लोग को ऐसे संस्कार नहीं दिए कि इस तरह की भाषा का इस्तेमाल करें।
पर उन्होंने जो कहा वो तो सही कहा। ये भाषा के अलावा एक मैसेज भी था, करप्शन की बात कर रहे थे और राशन कार्ड जितने जाली बने मिले यहाँ पर रद्द किए गए। सीएजी रिपोर्ट में है कि 97,000 करोड़ का कोई लेखा जोखा ही नहीं है, तो मुद्दा तो सही था।
और सीएजी रिपोर्ट में कुंभ के बारे में क्या कहा गया है
तो क्या ये बात यहीं रह जाएगी? आप वो
कि करप्शन किसमें था? अगर कहीं सुधार करना था, साढ़े चार साल में क्या सुधार किया आपने? क्या नया परिवर्तन ला, लाने का काम किया? और अगर जो पुराना जितना परिवर्तन लाया था समाजवादी सरकार में था, मुझे याद है रतन टाटा जी आए थे जब हम पीडीएस की सप्लाई, पीडीएस की स्कीम को लॉन्च कर रहे थे, उनकी कंपनी ने सहयोग किया था और लखनऊ में सबसे पहले शुरुआत की थी। क्या पीडीएस को बेहतर करने के लिए नहीं थी वो योजना? टेक्नोलॉजी का यूज करना, आज जो डायरेक्ट बेनिफिट सिस्टम बना हुआ है, डायरेक्ट अकाउंट में है, सबसे ज्यादा अकाउंट समाजवादी सरकार में बने हैं, सबसे ज्यादा अकाउंट खुले समाजवादी सरकार में, सबसे ज्यादा यूपी में।
अच्छा, जनधन जनधन से पहले ये सब हो चुका था।
नहीं नहीं, आप तारीख देखिए ना, मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूं कि मैं मुझसे जानकारी करिए, आप एक जर्नलिस्ट हैं, आप जानकारी दीजिए कि सबसे ज्यादा अकाउंट किस समय खुले थे उत्तर प्रदेश में, बैंक्स की ब्रांचेस सबसे ज्यादा किस किस सरकार में खुली थी। आज ब्रांचेस बंद हो रही हैं, बैंक्स को बेचा जा रहा है। समाजवादी सरकार थी तो ब्रांचेस खुल रही थी उत्तर प्रदेश में, एटीएम्स खुल रहे थे नए नए। मैं जानना चाहता हूं कितनी ब्रांचें खुली हैं, कितने एटीएम बंद हो गए, ये सरकार बताए। और फिर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, जो बिजली सबसे बड़ी जरूरत है, इन्वेस्टमेंट अगर लाना है तो बिजली में सुधार नहीं होगा तो इन्वेस्टमेंट कैसे आएगा? सबसे ज्यादा ट्रांसमिशन लाइन किसने बिछाई? समाजवादी सरकार ने। डिस्ट्रीब्यूशन में सबसे अच्छा काम किसने किया? समाजवादी सरकार ने। आखिरकार आपने क्या किया? कोई बिजली का उत्पादन नहीं किया, एक यूनिट बिजली नहीं बनाई, बिजली का बिल महंगा कर दिया। ये आपका काम।